आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि नदी को इंग्लिश में क्या कहते हैं। तो नदी जो होती है वो बहती हुई जाकर समुद्र में मिल जाती है। तो नदी को इंग्लिश में बोलेंगे river और समुद्र को इंग्लिश में क्या बोलेंगे? सी। एग्जाम्पल, वहाँ की सबसे बड़ी नदी गंगा है। The largest river there is the Ganga. दूसरा एग्जाम्पल, नदी के किनारे पर बैठकर शांति का आनंद लेना महत्वपूर्ण है। Sitting by the river bank and enjoying tranquillity is important. नदी के किनारे को इंग्लिश में क्या बोलेंगे? River bank. Thank you for watching this video. Please subscribe to our channel.